नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel him Darpan पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने Himachal GK की सीरीज शुरू करी हुई है, जिसमें कि हम multi choice question with explanation कर रहे हैं और इसमें हम टॉपिक वाइज एमसीक्यू क्वेश्चन करते हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा हिमाचल प्रदेश की झीलें, और इसका ये सेकंड पार्ट है। इससे पहले हमने एक पार्ट डिस्कस कर लिया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाके उसे देख सकते हैं। और दोस्तों ये वीडियो आपको हिमाचल प्रदेश के सभी एग्जाम में हेल्पफुल होंगी और यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन हैं दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप वीडियो को स्किप ना करें और अंत तक जरूर देखें। और जो हमारे चैनल पे नया आया है उन सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे चैनल को जरूर Subscribe करें और अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा पहला प्रश्न रहेगा वो रहेगा कुछ इस तरह से, लामा झील किस जिले में स्थित है? जो लामा झील है दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन रहेगी आपको लाहौल स्पीति में या किन्नौर में या कुल्लू में या चंबा में। अगर दोस्तों आपने ये क्वेश्चन पहले पढ़ लिया है या आ, करे हुए हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखें, इससे आपका रिवीजन हो जाएगा या आप इसे मॉक टेस्ट की तरह कर सकते हैं, इससे आपका वैल्यूएशन हो सकता है, आ, होता रहेगा और आप हमें आ, लास्ट में बता सकते हैं कि आपने कितना स्कोर किया इन क्वेश्चन में। और तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों, जो इस क्वेश्चन का जो लामा झील है दोस्तों यह चंबा जिले में स्थित है। तो इसकी डिटेल देखेंगे तो जो लामा झील है दोस्तों, लामा डल, जो इसे लामा डल झील के नाम से जाना जाता है, ये हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में स्थित है और यह एक अधिक ऊंचाई वाली झील है और इस झील यह झील चंबा शहर से 45 किलोमीटर की दूरी पर धौलाधार पर्वत श्रृंखला के अंदरूनी ढाल पर स्थित है दोस्तों। और इसकी जो हाइट रहती है वो रहती है 3960 मीटर लगभग, जो बारह बारह हज़ार नौ सौ नब्बे फीट की ऊंचाई पर ये स्थित है। और एक अन्य झील दाईकुंड, यहाँ पे जो दाईकुंड है दोस्तों यह भी इसके साथ ही 20 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। और लांबा जो डल झील है, लांबा डल झील को हिंदू लोग पवित्र झील मानते हैं और इसे दोस्तों जो हिंदू देव हिंदू देवता शिव से संबंधित माना जाता है। और सावन महीने में यहाँ तीर्थयात्री आते हैं और स्थानीय गद्दी जनजाति के लोग यहाँ पे जन्माष्टमी के समय दोस्तों यहाँ पे पूजा भी की जाती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से रहेगा, जो डल लेक, यहाँ डल लेक है दोस्तों, यहाँ पे लामा ढेर एक लामा डल है और एक डल लेक है। तो हिमाचल प्रदेश जो डल लेक हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो ऑप्शन रहेगी कांगड़ा में, ऊना में, शिमला में या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा ऑप्शन नंबर ए, दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप वीडियो को स्किप ना करें। तो अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें दोस्तों, इससे हमें भी आप मोटिवेशन मिलती है और आपके जो, जो दोस्त तैयारी कर रहे हैं उनको लिए उनके लिए भी हेल्पफुल हो जाएंगी। तो आप वीडियो को उन तक ज़रूर शेयर करें। तो इसकी डिटेल देखेंगे, जो जो डल झील है दोस्तों इसके बारे में हम बात करेंगे तो जो डल झील है यह एक छोटी सी मध्यम ऊंचाई वाली झील है जिसकी समुद्र तल से हाइट दोस्तों एक हज़ार सात सौ पचहत्तर मीटर है। और जो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा ज़िले में जो मैकलोडगंज है वहाँ से नड़ी रोड पर तोता रानी के गांव के पास धर्मशाला से 11 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये इसकी लोकेशन है दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे इसके साथ ही। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो सबसे बड़ी पूछा गया है दोस्तों इसमें, तो ऑप्शन रहेगी आपके सामने दशहर, रेणुका, रकास या गोविंद सागर। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर डी, जो गोविंद सागर है हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी झील है। तो इसकी डिटेल देखेंगे तो जो गोविंद सागर है दोस्तों, हिमाचल गोविंद सागर हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में स्थित है। और दोस्तों यह एक मानव निर्मित या मैन मेड झील है। और इसका जो नाम रखा गया है दोस्तों वो जो सिखों के दस जो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह जी, उनके नाम पे इसका नाम रखा गया था। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और यह झील सतलुज नदी पर भाखड़ा बांध के निर्माण के कारण बनी। जब भाखड़ा बांध बना था उसके बाद इस झील का निर्माण हुआ था। तो यह झील भारत के नक्शे पर सर्वोच्च स्थान रखती है। और इस दोस्तों यहाँ पे जो टूरिज्म है या पर्यटन है, इसके साथ ही पर्यटन के लिए भी फेमस है और यहाँ पे एग्रीकल्चर की दृष्टि से भी अनमोल है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से रहेगा, दशहर झील कहाँ स्थित है? दोस्तों दशहर झील है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो ऑप्शन रहेगी मंडाली के पास कुल्लू, रिवालसर टाउन मंडी, धनखर सिरमौर, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो मंडाली के पास कुल्लू, जो दशहर झील है यह कुल्लू जिले में आती है। तो इसकी डिटेल देखेंगे, जो दशहर झील है दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश के जो कुल्लू जिला है उसके नज़दीक जो मनाली स्टेशन है मनाली में स्थित है। जो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिला और कुल्लू जिले के अंतर्गत मनाली है उसके नज़दीक ही झील स्थित है। और इसकी जो हाइट रहती है दोस्तों समुद्र तल से वो है चार हज़ार दो सौ मीटर की ऊंचाई पर ये स्थित है। और पर्यटन की दृष्टि से दोस्तों जो भृगु झील है दोस्तों ये भी कुल्लू में है और दशहर, ये दोनों ही महत्वपूर्ण झीलें हैं। तो यहाँ पे आपको लगा पता लग गया होगा कि भृगु झील है ये भी कुल्लू जिले की एक झील है। और दशहर झील दोस्तों इसका जो व्यास है जो चार जो चार हेक्टेयर में ये फैली हुई है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सूरजताल, जो सूरजताल झील है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन रहेगी आपके लिए कुल्लू, लाहौल स्पीति, चंबा, सिरमौर। तो आप इसका आंसर बता सकते हैं कमेंट करके, या आप लास्ट में अपना स्कोर बता सकते हैं। बी ऑनेस्टली जो आपका स्कोर रहता है आप उसे हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा option number B, Lahaul Spiti. जो सूरजताल है यह लाहौल स्पीति जिले में स्थित है। तो इसकी डिटेल देखेंगे तो जो सूरजताल है झील है दोस्तों, यह इसकी जो समुद्र तल से हाइट रहती है वो रहती है चार हज़ार नौ सौ पचास मीटर। और दोस्तों ये सबसे ऊंची झील है हिमाचल प्रदेश की जो हाइट के मामले में और स्थित है, और एस ऊंचाई पर दोस्तों स्थित है। भारत की ये दोस्तों तीसरी सबसे बड़ी झील मानी जाती है, जो कि स्पीति घाटी में सूरज झील का शाब्दिक अर्थ है दोस्तों, जो ये स्पीति घाटी में। और जो सूरज जो सूरज झील है दोस्तों, इसका जो शाब्दिक अर्थ रहता है वो रहता है सूरज देवता की झील। इसे सूरज देवता की झील भी के नाम से भी जाना जाता है, इसका जो शाब्दिक अर्थ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सरवालसर और भृगु झीलें किस जिले से में संबंधित है? तो अभी हमने एक क्वेश्चन कर लिया है अभी, तो इसका जो ऑप्शन रहेगी मंडी, किन्नौर, सिरमौर, कुल्लू। तो अभी इसके बारे में हमने बात करी थी, जो सरवालसर और भृगु जिले है यह कुल्लू जिले में स्थित है। तो इनकी डिटेल देखेंगे दोस्तों, जो सरवालसर और भृगु झील है दोस्तों कुल्लू जिले में स्थित है। भृगु दोस्तों जो भृगु झील है यह मनाली हिमाचल प्रदेश में एक प्रसिद्ध झील है, और यह झील कुल्लू जिले में करीबन जो करीब करीब इसकी जो हाइट रहती है चार हज़ार तीन सौ मीटर और की ऊंचाई पर स्थित है। इसको जो फोटो में देखेंगे तो चौदह हज़ार सौ फीट के लगभग करीब है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, करेरी झील किस जिले में स्थित है? जो करेरी झील है दोस्तों किस जिले में आती है? तो ऑप्शन रहेगी कांगड़ा, किन्नौर, सिरमौर, कुल्लू। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा कांगड़ा। का जो करेरी झील है ये कांगड़ा जिले में स्थित है। तो इसकी डिटेल के बारे में हम बात करते हैं तो जो करेरी झील है हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में धर्मशाला के लगभग दोस्तों जो धर्मशाला है उससे लगभग नौ किलोमीटर उत्तर पश्चिम में धौलाधार जो पर्वत श्रृंखला है में एक स्थित एक उथली और ताजे पानी की झील है। तो और जो इसकी समुद्र तल से हाइट रहती है दोस्तों वो रहती है दो हज़ार नौ सौ चौंतीस मीटर की हाइट पर यह स्थित है। जो करेरी झील है दोस्तों यह एक पर्यटन स्थल भी है और दार्शनिक स्थल होने के अलावा ही यह दोस्तों जो हिमालय धौलाधार रेंज है में एक बहुत जो यहाँ पे ट्रैकिंग की जाती है, इसके लिए ये फेमस प्लेस है। जो धौलाधार धौलाधार रेंज होती है आती है, इसके अंतर्गत यहाँ पे ट्रैकिंग के लिए ये एक प्रसिद्ध स्थल है। दोस्तों अगर आपको रेंज के बारे में जो हिमाचल प्रदेश की जो पर्वत श्रृंखला है इनके बारे में पढ़ना है तो इसके बारे में हमने अपने चैनल पे डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, आप वहाँ पे विजिट कर सकते हैं। तो इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, गोविंद सागर झील के निकटतम कौन सी कौन सा जो जिला का मुख्यालय है? जो गोविंद गोविंद सागर है उसके झील के नज़दीक कौन सा जिले का मुख्यालय नज़दीक पड़ता है? तो ऑप्शन रहेगी सोलन, हमीरपुर, बिलासपुर, मंडी। तो इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों जो बिलासपुर है वो गोविंद सागर के जो निकटतम मुख्यालय है, तो बिलासपुर का ये है। तो इसकी डिटेल देखेंगे तो गोविंद सागर दोस्तों हिमाचल प्रदेश की जो बिलासपुर जिले में स्थित मानव निर्मित झील है और इसका जो नाम है उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया था दोस्तों। और यह सतलुज सतलुज नदी पर भाखड़ा बांध बनने के कारण बनी थी और यही है दोस्तों, इसके बारे में हमने अभी पहले पढ़ लिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सूर्यताल व चंद्रताल क्या है? तो क्या है दोस्तों आप सभी को पता होगा। तो ऑप्शन रहेगी नदियाँ, प्राकृतिक झीलें, खिलाड़ी या कृत्रिम। तो जो सूर्यताल है और चंद्रताल है दोस्तों इनके बारे में अभी हमने पढ़ा है, ये हिमाचल प्रदेश की प्रसिद्ध झीलें हैं और कहाँ है दोस्तों, ये लाहौल स्पीति जिले के अंतर्गत आती है। तो ये दोस्तों प्राकृतिक झीलें हैं। तो सूर्यताल और चंद्रताल झील दोस्तों प्राकृतिक झीलें है, ये हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में स्थित है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, चंद्रनाहन झील किस जिले में स्थित है? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार बहुत से बच्चे चंद्रनाहन और जो चंद्रताल है इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। जो चंद्रताल है दोस्तों वह लाहौल स्पीति जिले में और जो चंद्रनाहन झील है दोस्तों जो ये शिमला जिले के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। तो इसकी डिटेल देखेंगे तो जो चंद्रनाहन झील है दोस्तों यह शिमला जिले में स्थित है और चंद्रनाहन झील पब्बर नदी का उद्गम स्थल भी है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। जो चंद्रनाहन झील है दोस्तों, जो पब्बर नदी का उद्गम स्थल होता है वो पब्बर वो चंद्रनाहन झील से होता है और इसकी जो समुद्र तल से हाइट रहती है वो रहती है 4260 मीटर की ऊंचाई पर यह स्थित है और यहाँ पे एक प्रमुख पर्यटन स्थल के नाम के रूप से भी देखा जाता है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और आपका जो स्कोर रहता है आप उसे भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और साथ ही दोस्तों जो हमारे चैनल पे नया आया है उन सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे चैनल को जरूर Subscribe करें और अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। और साथ ही दोस्तों इसके साथ ही आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ का आ, मिल जाएगी और जो अदर अपडेट आती रहती है उसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।